Welcome guys, जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हो कि आज हम एक विशेष टॉपिक के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। टॉपिक है हमारा एनिमल हस्बेंड्री का, कैमल या ऊँट। ठीक है, तो याद रखिए आपको लगभग ये पता है कि ऊँट से संबंधित एक या दो क्वेश्चंस तो हर एक एग्जाम में पूछे जाते हैं, चाहे वो आपकी JET I C R B H U agriculture supervisor double हो या फिर कोई सी भी वैकेंसी हो, या फिर आपके एग्रीकल्चर अगर आप सब्जेक्ट है तो याद रखिए कैमल से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन है वो आपको याद होने चाहिए, पता होना चाहिए। ठीक है, क्यों? क्योंकि याद रखिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इससे क्वेश्चन हमेशा ही पूछे जाते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। आज क्लास को स्टार्ट करने से पहले याद रखिएगा, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले ज़रूर कर ले और पास के बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दे, ताकि आने वाले जितने भी यहाँ पर क्लासेज है वो आपको नोटिफिकेशन के साथ साथ रेगुलर क्लासेस मिलती रहे। ठीक है, तो नोटिफिकेशन को ऑल पर सेलेक्ट कर लेना। ओके, तो चलिए क्लास को स्टार्ट करेंगे। तो आज की क्लास का जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन बनता है, ठीक है, पॉइंट यहाँ पर डिस्कस करेंगे और कैसे कैसे क्वेश्चन आपको एग्जाम में पूछे जाते हैं उनके बारे में भी यहाँ पर हम डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले याद रखिएगा यहाँ पर पूछे जाते हैं क्रोमोसोम नंबर, मतलब गुणसूत्र संख्या क्या होती है। तो याद रखिएगा जो क्रोमोसोम नंबर होते हैं ऊँट में, कैमल में, ये होते हैं 74 होते हैं। कितने होते हैं? 74 होते हैं। लेकिन अगर आपको यहाँ से एक और क्वेश्चन याद रखना है कि 74 तो ऊँट के होते हैं, कैमल के होते हैं, लेकिन इसमें दांत कितने होते हैं? तो इसमें दांत होते हैं याद रखिएगा 34। ये क्वेश्चन आपको सुपरवाइजर में पूछा गया है कि इसके दांत कितने होते हैं? 34 होते हैं। बाकी गाय, भैंस, घोड़ा, बकरी, मतलब गाय हुआ, भैंस हुआ, भेड़ हुआ, बकरी हुआ, इन सभी में क्या होते हैं? 32 होते हैं। लेकिन याद रखिएगा ऊँट में 34 होते हैं। थोड़ा सा डिफरेंस है, याद रखिएगा, इसमें 74 क्रोमोसोम होते हैं और 34 इसमें दांत होते हैं। ठीक है, याद रखिएगा। चलिए इसका अगर बात करते हैं फैमिली मतलब कुल, तो कुल कल आपको बता दिया था कैमेलिडी, नाम से ही स्पष्ट हो रहा है कैमल का क्या होता है, कुल कैमेलिडी। ठीक है, अब यहाँ पर याद रखिएगा इनकी जो संख्या के बारे में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो यहाँ से आप देख सकते हो, ऐसे ये जो डाटा है ये ओल्ड भी हो सकता है। ठीक है, जब भी आप एग्ज़ाम दो, मैं यही हमेशा कहता हूँ कि जब भी आप डाटा देख रहे हो तो बस केवल आपको एग्ज़ाम टाइम से जस्ट पहले देखना है ताकि आपको करंट डाटा मिल जाए। ठीक है, डाटा कभी भी चेंज हो सकते हैं, इसलिए आपको ध्यान रहते रहना है। नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे कि अगर भारत में बात की जाए, याद रखिएगा भारत में अगर बात की जाए तो सबसे ज़्यादा जो ऊँटों की संख्या है ये कहाँ पर होती है? राजस्थान में होती है। ठीक है, सबसे ज़्यादा भारत में अगर बात करेंगे ऊँटों की संख्या या फिर एकाधिकार किसका है राजस्थान में, याद रखिएगा ऊँटों का है। मतलब आप एक तरीके से ऐसे मान सकते हो कि ऊँटों में एकाधिकार राजस्थान क्षेत्र रखता है। ठीक है, क्योंकि यहाँ पर आपको पता है ये रेगिस्तानी क्षेत्र है और रेगिस्तान का जहाज़ किसे बोला जाता है? ऊँट को ही बोला जाता है। ठीक है, तो इन विशेषताओं से आप ये समझ सकते हो, एक आपने पढ़ा होगा ट्वेल्थ लेवल में कि ऊँट आसानी से रेत में क्यों चल पाता है, तो इसका एक कॉमन याद रखिए, कॉमन सेंस के लिए आपको पता होना चाहिए। इसके पैर क्या होते हैं? गद्देदार होते हैं, इसलिए ये आसानी से क्या होता है, रेत वगैरह में आसानी से चल पाता है। ठीक है, ये भी याद रखिए, कॉमन सेंस का क्वेश्चन अगर बाई चांस आपको कोई पूछ ले तो आप बता सकते हो।
ओके, जितने भी यहाँ पर क्वेश्चन याद रखिएगा सारे ही आपको एग्जाम में पूछे जा चुके हैं और मैं आपको बताता रहूँगा जितने भी यहाँ पर क्वेश्चंस बन रहे हैं इनसे रिलेटेड। तो क्लास को याद रखिएगा, कोई सी भी हो, दस मिनट या पंद्रह मिनट की हमारी क्लास रहती है तो आपको एक बार ज़रूर देखनी है, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर बात करते हैं मादा ऊँट। तो याद रखिएगा जो प्रजनन के लिए आप मान सकते हो या फिर गर्भधारण के लिए जो सक्षम होती है, इसका टाइम होता है, एक टाइम पीरियड होता है, उसके बाद में ही ये गर्भधारण कर सकती है, ठीक है। तो अब यहाँ पर बात करेंगे याद रखिए मादा ऊँट की। तो मादा ऊँट तीन से चार साल में गर्भित हो सकती है, मतलब वो गर्भधारण कर सकती है, ठीक है। लेकिन अगर बात करेंगे नर, तो नर याद रखिए कब सक्षम होता है, मतलब इसमें जो मैच्योरिटी आती है नर में, ये कितने साल में आती है याद रखिए, ये आती है चार से पाँच साल में, ठीक है। याद रखिएगा मादा ऊँट को जो गर्भधारण करने में जो समय लगता है वो होता है तीन से चार साल, लेकिन नर को याद रखिए इसे एक साल ज़्यादा लगता है। कितना लगता है? चार से पाँच साल का इसे समय लगता है, ठीक है। ये क्वेश्चन आपको पूछा गया है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि नर को कितना टाइम लगता है, चार से पाँच साल का समय लगता है, ठीक है, याद रख सकते हो। चलिए अब आपने ये तो सुना ही होगा कि ऊँट एक बार में इतना पानी पी लेता है कि वो छः से सात दिन आसानी से बिना पानी पिए रह सकता है। क्यों ऐसा क्यों संभव है? क्योंकि याद रखिए उसमें कुबड़ पाई जाती है। अब कुबड़ से भी रिलेटेड याद रखिए दो क्वेश्चन आपको पूछे जाते हैं, उनके बारे में भी डिस्कस करेंगे। सबसे पहले ये जान लेते हैं कि ये कितना पानी पी लेता है। तो याद रखिएगा सबसे पहले तो याद रखिए ऊँट को प्रतिदिन नमक की आवश्यकता होती है। कितना? 75 से डेढ़ सौ ग्राम, मतलब पचहत्तर से डेढ़ सौ ग्राम नमक की आवश्यकता होती है किसे? ऊँट को। ये भी प्रतिदिन है, ठीक है, क्योंकि उसको इसकी आवश्यकता होती है। इसके अलावा जो पानी पी सकता है वो प्रतिदिन, या फिर एक नॉर्मल में बात करें तो नॉर्मल में भी वो याद रखिएगा अट्ठारह पीता है या फिर अट्ठारह से छत्तीस लीटर पानी आसानी से पी सकता है, ठीक है। कहावत तो आपने सुनी है, एक बार में इतना पानी पी सकता है कि वो छः से सात दिन तक बिना पानी पिए रह सकता है। क्यों? क्योंकि याद रखिए ऐसा इसलिए संभव है क्योंकि ये जो आरबीसी सेल्स है उसको 240 गुना तक ये बढ़ा लेता है। क्या करता है, जब ये पानी का स्टोरेज करता है तो क्या करता है याद रखिए लगभग इसकी जो आरबीसी सेल्स है उनकी क्षमता के अकॉर्डिंग 240 गुना तक उसे बढ़ा लेता है, मतलब इंक्रीज कर लेता है, ठीक है। अब आप समझ ही सकते हो कि कितना पानी आसानी से पी सकता है, ठीक है। अब यहाँ पर बात कर रहे हैं ऊँट प्रजनन अनुसंधान केंद्र, जिसे हम बोलते हैं N R N C R C. काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद रखिएगा, कई बार आपको एग्जाम में पूछा जा चुका है कि ये कहाँ पर स्थित है, ऊँट प्रजनन अनुसंधान केंद्र। तो ये स्थित याद रखिए जोहड़बीड़, और जोहड़बीड़ क्षेत्र है ये कहाँ पर स्थित है, बीकानेर में। वही बीकानेर की हम बात कर रहे हैं जहाँ पर गजनेर है। गजनेर अभ्यारण्य सुना है? बस गजनेर अभ्यारण्य वही जिसमें बड़े बड़े पक्षी पाए जाते हैं, ओके। तो वैसे ये राजस्थान जी की क्लासेस में हो जाता है हमारे डिस्कस, तो आई थिंक यहाँ पर एक क्लास मैं ज़रूर रखूँगा राजस्थान जीके की, क्योंकि यहाँ पर राजस्थान जीके से संबंधित जितने भी क्वेश्चंस है वो हम सेकंड चैनल पर ऑर्गेनाइज कर रहे हैं। वहाँ पर भी आपकी राजस्थान जीके क्लासेस चल रही है, तो जो राजस्थान जीके पढ़ना चाह रहा है वो सेकंड चैनल पर जा सकता है, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर बात करूँगा कि राजस्थान में ऊँट पालक जाति कौन सी है। ऊँट जो पालते हैं उनको क्या कहा जाता है? आपने सुना होगा, याद रखिएगा कि ऊँटों को चराते हुए याद रखिएगा चरवाहे आते हैं, लेकिन इन चरवाहों को कहा क्या जाता है? तो इनको कहा जाता है याद रखिएगा रायका या रेबारी। एक विशेष जाति होती है, याद रखिएगा, उनका एक मुख्य व्यवसाय आप मान सकते हो, पारिवारिक धरोहर आप मान सकते हो, जो ऊँटों को ही चराते हैं, तो उनको बोला जाता है रायका या रेबारी। ठीक है, इसी के अकॉर्डिंग अगर बात करते हैं जैसे कि ऊँट बीमार पड़ जाता है तो किस देवता की पूजा करते हैं, तो याद रखिए ऊँट जब बीमार हो जाते हैं तो ये रायका या रेबारी जाति के जो लोग होते हैं ये पाबूजी देवता है हमारे, उनकी पूजा करते हैं। इसलिए याद रखिए पाबूजी को ऊँटों का देवता कहा जाता है, इसलिए पाबूजी को ऊँटों का देवता कहा जाता है, याद रहेगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे कि ऊँट की खाल पर मीनाकारी क्या कहलाती है। ऊँट की खाल पर जो मीनाकारी की जाती है वो क्या कहलाती है? तो उसे हम कहते हैं उस्ता। क्या कहते हैं उसे? हम उस्ता कला कहते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे तो यहाँ पर आपको पूछा गया है कि ऊँटनी की दूध में, आपने सुना होगा, याद रखिएगा कि आयरन की कमी होती है दूध में, फास्फोरस, कैल्शियम, फास्फोरस इनमें ज़्यादा होता है। लेकिन याद रखिए विशेष तौर पर ऊँटनी का अगर दूध की बात करेंगे तो इसमें विटामिन सी सर्वाधिक होता है। बाकी जितने भी है, जैसे कि हम पढ़ते हैं, गाय पढ़ते हैं, भैंस पढ़ते हैं, भेड़ पढ़ते हैं, बकरी पढ़ते हैं, तो इन सभी में क्या होता है, विटामिन सी की कमी होती है, याद रखना। बाकी में विटामिन सी की कमी होती है, लेकिन अगर बात करेंगे ऊँटनी तो इसमें क्या होता है, विटामिन सी की सर्वाधिक मात्रा पाई जाती है। तो यहाँ से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है, याद रखिएगा। इसके अलावा याद रखिएगा इसका जो दूध है, ठीक है, ऊँटनी का जो दूध है, ये जो डायबिटीज़ के जो पेशेंट होते हैं, जिसे हम बोलते हैं मधुमेह रोग, ठीक है, तो ये डायबिटीज़ पेशेंट के लिए भी काफ़ी अच्छा कारगर साबित हुआ है। किसका? ऊँटनी का दूध। अब आते हैं हमारे यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस यहाँ से बनते हैं, लगभग यह एग्जाम में यहाँ से ही क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। बाकी जितने भी याद रखिए ये सारे ही क्वेश्चन आपको एग्जाम में पूछे गए हैं। ओके, तो सभी को तो आपको याद करना ही है, लेकिन इसको विशेष तौर पर ध्यान रखना है कि अगर आपको पूछा जाता है कि जिस ऊँट में एक कुबड़ पाई जाती है उसे तो क्या नाम से जाना जाता है, जो कि सामान्यतः आप देखते हो आपके गाँव वगैरह में पाया जाता है, आपकी सिटी वगैरह में पाया जाता है, तो उनमें एक ही कुबड़ देखने को मिलती है। आपने देखा होगा, याद रखिएगा, ये जो उनका सीना होता है तो यहाँ पर क्या होता है, हल्का सा उभारनुमा संरचना होती है, तो इसको ये क्या बोला जाता है, कुबड़ कहा जाता है, ठीक है। लेकिन क्या होता है कि अपने यहाँ तो एक कुबड़ पाई जाती है, लेकिन लद्दाख साइड क्या होता है कि वहाँ पर जो ऊँट होते हैं उनके दो कुबड़ पाई जाती है, मतलब दो उभार यहाँ पर होते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पर हम जान लेते हैं कि ये जो एक कुबड़ वाले हैं वो तो कहाँ पर पाए जाते हैं, वो तो भारत में ही पाए जाते हैं, ठीक है। लेकिन अगर बात करेंगे टू, मतलब दो कुबड़ जिसमें पाई जाती है, तो वो तो मुख्यतः आपको बताया अभी लद्दाख साइड पाए जाते हैं, लद्दाख में पाए जाते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले याद रखिएगा जो भारत में जो ऊँट पाए जाते हैं एक कुबड़ वाले, इनको किस नाम से जाना जाता है, इनको बोला जाता है कैमेलस ड्रोमेडेरियम। मेरे साथ रिपीट कीजिए, कैमेलस ड्रोमेडेरियस या फिर ड्रोमेडेरियम। एक बार रिपीट कीजिए, कैमेलस ड्रोमेडेरियम और कैमेलस बैक्टीरियन, कैमेलस ड्रोमेडेरियम और कैमेलस बैक्टीरियन। तो याद रखिएगा, अगर आपको पूछा जाता है दो कुबड़ वाले, तो दो कुबड़ वाले होते हैं बैक्टीरिया। कल भी आपको बताया था कि बैक्टीरिया की संख्या याद रखिएगा मर्दा में सबसे ज़्यादा होती है। बैक्टीरिया जो जीवाणु है सबसे ज़्यादा रोग इनसे होते हैं और बैक्टीरिया ही सबसे ज़्यादा याद रखिएगा मर्दा में पाए जाता है। इतना तो आपको पता होगा, आपने पढ़ा होगा, ठीक है। तो उसी से यहाँ पर हमारी ट्रिक बन जाएगी कि बैक्टीरिया क्या होते हैं, सर्वाधिक होते हैं, बहुत सारी उनकी संख्या होती है। ओके, संख्या में सबसे ज़्यादा जीवाणु ही पाए जाते हैं। तो याद रखिए बैक्टीरिया है ज़्यादा है, मतलब एक है नहीं है इसमें, दो है इसमें, ठीक है। भारत में तो एक ही होता है, लेकिन बैक्टीरिया ज़्यादा होते हैं संख्या में, तो ज़्यादा कौन सा है, दो ज़्यादा है, ठीक है। मतलब दो कुबड़ पाई जाती है वो बैक्टीरिया में पाई जाती है, इतना याद रखिएगा, बस आपका क्वेश्चन आसानी से सोल्व हो जाएगा। कैमेलस बैक्टीरियम, ठीक है। अगर आपको केवल बैक्टीरिया भी याद है तो भी आप इस क्वेश्चन को आसानी से सोल्व कर सकते हो, ठीक है। चलिए, आई थिंक आपको याद हो गया होगा, एक और बार देख लीजिए। एक कुबड़ वाले को कैमेलस ड्रोमेडेरियम कहते हैं, दो कुबड़ वाले को कैमेलस बैक्टीरियन कहते हैं। ओके, गुणसूत्र दोनों में सेम ही होते हैं, याद रखिए 74 इनमें क्रोमोसोम होते हैं, इनमें दांतों की संख्या होती है 74, ठीक है। टीथ होते हैं इनमें 34 और क्रोमोसोम होते हैं इनमें 74। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे, जिसके हम अभी हम बात कर रहे थे कि एक बार में कितना पानी पी सकता है। तो याद रखिए एक बार में ऊँट 136 लीटर पानी पी सकता है। क्यों? क्योंकि अभी तो आपको बताया कि आरबीसी सेल्स को बढ़ा सकता है। आरबीसी सेल्स इनकी क्या होती है, लचीली होती है, इसलिए याद रखिए ये आरबीसी सेल्स को लगभग 240 गुना तक बढ़ा लेता है, इसलिए ये क्या कर सकता है, 136 लीटर तक आसानी से पानी पी सकता है। वैसे इसको नॉर्मल कंडीशन में पानी की आवश्यकता होती है 18 से 36, लेकिन जब इसको लगता है कि भाई प्यासे मरने वाले हैं तो उस कंडीशन में ये क्या करता है, 136 लीटर पानी पी लेता है, जिससे कि इसको आसानी से जीवित रह सकता है। मतलब 5 से 6 दिन या फिर 6 से 7 दिन तक ये आसानी से रेगिस्तान में भ्रमण कर सकता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करते हैं। अब हमारा प्रजनन योग्य हो चुका है 3 से 4 साल का ऊँट, तब आती है उसमें याद रखिएगा बच्चे देने की अवस्था। मान लीजिए उसने बच्चा दे दिया है, ठीक है, तो अब जो बच्चा जन्मा है तो उसका वजन कितना है आपको ये पता होना चाहिए। तो याद रखिएगा कि जन्म के समय ऊँट के बच्चे का भार कितना होता है, 35 से 40 केजी का होता है। याद रखिएगा कि ऊँटनी ने जब बच्चे को जन्म दिया है तब उस ऊँटनी के जो बच्चा होता है, सबसे पहले याद रखिए इस ऊँटनी के बच्चे को क्या बोला जाता है, टोडिया।
क्या बोला जाता है इसे? टोडिया बोला जाता है। तो इस टोडे का वजन कितना होता है याद रखिए, थर्टी फाइव से फोर्टी किलोग्राम होता है, याद रखना। ऊँटनी के बच्चे को टोडा कहते हैं। और इस टोडे का बच्चा, बच्चे का मतलब भार कितना होता है, जब ये जन्मता है, बच्चे को जन्म देते हैं तो इस जन्म के समय इसका कितना वेट होता है, कितना वजन होता है, पैंतीस से चालीस किलो का होता है, पैंतीस से चालीस किलो का होता है, याद रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे कि ऊँटनी कभी भी अपने नवजात बच्चे को नहीं चाहती है, मतलब उनसे वो प्यार नहीं करती है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे जिसमें आपको पूछा गया है कि ऊँट के नर को कैमल कहा जाता है, सभी को विदित है, माता को, मादा को सांड तो नहीं कहते, ये गलत है थोड़ा सा, वैसे इन दोनों को ही ऊँट ही कहा जाता है, ठीक है। ऊँटनी तो बाई चांस ही कहते हैं। बस आपको यहाँ पर ये क्वेश्चन तो नॉर्मल कोई पूछेगा नहीं, बस आपको यहाँ पर याद रखना है कि जो ऊँट का जो नवजात बच्चा है उसे क्या कहते हैं, टोडियो कहते हैं, या फिर युवा को क्या कहते हैं, टोडियो कहते हैं, ठीक है। नवजात या युवा आप जिसे कह सकते हो, तो इसे क्या कहते हैं, टोडिया कहते हैं। बस यहाँ से यही क्वेश्चन आपको पूछा जा सकता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है। और इसका वजन कितना होता है, अभी तो आपको बताया पैंतीस से चालीस किलो का इसका वजन होता है। कब, कब ये, जब ये जन्मता है, जब इसका जन्म होता है, ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा कि बीकानेरी नस्ल में, बीकानेरी नस्ल में आंखों के ऊपर की तरफ ललाट पर एक गड्ढा पाया जाता है जिसे हम कहते हैं स्टोप। और याद रखिएगा ये जो स्टोप पाया जाता है, समझने की कोशिश कीजिए कि जो ऊँट का जो मतलब ये है उसका सिर, ठीक है, पूरा चित्र तो नहीं बना पाऊंगा, बस ये मान लीजिए ये है चित्र। टेंथ में पढ़े होंगे ना, टेंथ ट्वेल्थ में मैथ्स तो आपने पढ़ी होगी। माना जाता है कि, ठीक है, तो वही माना जाता है कि ये उसका सिर है, ऊँट का क्या है, ये सिर है। तो यहाँ पर क्या होता है याद रखिएगा, ऐसे समझ लीजिए यहाँ पर एक हल्का सा गड्ढा होता है, ठीक है, समझने की कोशिश कीजिएगा कि यहाँ से एक क्या होता है, हल्का सा गड्ढा होता है। तो ये जो हल्का गड्ढा होता है याद रखिएगा, इसे हम क्या कहते हैं, स्टॉप कहते हैं। क्या कहते हैं इसे हम, स्टॉप कहते हैं। और याद रखिएगा ये हर एक ऊँट में नहीं पाया जाता है, हर एक ऊँट की नस्ल में नहीं पाया जाता है, ये विशेष तौर पर पाया जाता है किसमें, बीकानेर में। आप याद रख सकते हो कि ये हर जगह तो नहीं पाया जाएगा राजस्थान में, लेकिन ये बीकानेर में ज़रूर पाया जाएगा। क्या, ऊँट के सिर में गड्ढा, ऊँट के सिर में गड्ढा जिसे हम कहते हैं स्टॉप। तो ये किस विशेषता हुई, किस नस्ल की, याद रखिए बीकानेरी नस्ल की। ऊँट की बीकानेरी नस्ल की एक मुख्य पहचान है कि इसके सिर में गड्ढा पाया जाता है। अब यहाँ पर मैं तीन विशेषता आपको बताऊंगा, तीनों रट लेना क्योंकि यहाँ से भी क्वेश्चन हर एक एग्जाम में पूछा जाता है। सबसे पहले यही क्वेश्चन पूछा जाता है कि बीकानेरी में मुख्य विशेषता क्या है याद रखिए, इसके सिर में क्या होता है, एक गड्ढा होता है, देखा हमने अभी, तो जिसे कहते हैं स्टोप, और ये पाया जाता है बीकानेर में, मतलब बीकानेरी नस्ल में पाया जाता है। एक आता है जैसलमेरी नस्ल के बारे में, तो जैसलमेरी नस्ल के बारे में आपको यहाँ पर ये याद रखना है कि ये जो जैसलमेर क्षेत्र है, आपको पता है, याद रखिए यहाँ पर एक अंतर्राष्ट्रीय रेखा है, ठीक है, पता है ना पाकिस्तान है हमारे अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर, जिससे हमारी जो सीमा है 170 किलोमीटर जुड़ी हुई है, ओके, उन्हीं में से सबसे ज़्यादा जो जुड़ी हुई है ये सीमा, ये जैसलमेर की जुड़ी हुई है, चार सौ चौंसठ किलोमीटर। ध्यान रखना यहाँ पर हर एक यहाँ पर पॉइंट है, सभी काम आने वाले हैं। सबसे पहले याद रखिए अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर पाकिस्तान से सीमा जुड़ी हुई है 1070 किलोमीटर की, जिसमें से जो जुड़ी हुई है सबसे ज़्यादा जो सीमा वो जैसलमेर की ही जुड़ी हुई है। अब अगर मान लीजिए सबसे ज़्यादा वहाँ पर रेखा है, मतलब सबसे ज़्यादा जो क्षेत्रफल है पाकिस्तान से लग रहा है जैसलमेर का, तो क्या आप मानते हो जैसलमेर हमें, मतलब पाकिस्तान हमें कोई नुकसान नहीं पहुँचाएगा? बिल्कुल पहुँचाएगा, क्योंकि हमारा तो एक तरीके से दुश्मन है पाकिस्तान, क्योंकि वो हमेशा से ही ऐसा ही करता आ रहा है, ठीक है। तो आपको ये पता है कि सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल यहाँ पर है चार सौ चौंसठ किलोमीटर का जैसलमेर में। तो यहाँ पर अब सुरक्षा के लिए भी हमें चाहिए, क्योंकि कभी भी अटैक हो सकता है, तो इसलिए हम क्या करते हैं यहाँ पर बीएसएफ रखते हैं, ठीक है। इस सीमा पर क्या रखते हैं हम, बीएसएफ रखते हैं, मतलब पुलिस फोर्स रखते हैं, ओके, बॉर्डर सिक्योरिटी पुलिस, ऐसे मान सकते हो, बीएसएफ मतलब बॉर्डर सिक्योरिटी पुलिस, ठीक है। तो यहाँ पर जो बीएसएफ रहती है, अब आपको पता है जैसलमेर है रेगिस्तानी क्षेत्र है, तो यहाँ पर रेगिस्तान होगा, और रेगिस्तान में तो भाई कोई सा भी जानवर नहीं चलेगा, लेकिन हमारा ऊँट ज़रूर चलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, ऊँटों को भेज देते हैं, लेकिन हर एक तरीके का जो ऊँट होता है वो तो चल नहीं पाता, लेकिन जो याद रखिएगा जो जैसलमेर में जो ऊँट पाए जाते हैं, जैसलमेर में जो ऊँट पाए जाते हैं ये आसानी से चल लेते हैं, चलते तो वैसे सभी है, लेकिन ये भाग भी सकते हैं, आसानी से दौड़ भी सकते हैं, तेज़ चल सकते हैं, तेज़ भाग सकते हैं। इसलिए हम क्या करते हैं कि इन जी बीएसएफ के जवानों को क्या करते हैं, जैसलमेर के ऊँट ही देते हैं, मतलब जैसलमेरी जो ऊँट होते हैं उनको ही इनको देते हैं। क्यों? क्योंकि याद देखिए आप बाकी तो भग नहीं पाएंगे, लेकिन जब ज़रूरत पड़ेगी तो ये जैसलमेरी जो ऊँट है ये आसानी से तेज़ रफ्तार में भग सकते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पर इनको दे देते हैं, क्योंकि इनको निवास यहाँ पर करना है, बाई चांस अगर युद्ध हो जाता है तो इनको दौड़ भाग भी करनी ही पड़ती है, तो इसलिए इनको जो ऊँट दिया जाता है वो दिया जाता है जैसलमेरी। माइंड में I think आपके थ्योरी बैठ गई होगी। मैं क्या समझाना चाहता हूँ कि याद रखिएगा जैसलमेर जो क्षेत्र होता है वहाँ पर जो बीएसएफ के जवान है वो किस ऊँट को रखते हैं, जैसलमेरी नस्ल के ऊँट को रखते हैं, ठीक है। बस इतना सा पॉइंट यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, क्योंकि यहीं से क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो बीएसएफ के जवान है, सेना की जो पुलिस है, वो किन ऊँटों को रखती है, जैसलमेरी को, ठीक है। चलिए सेकंड क्वेश्चन यहाँ से बन गया है। अब यहाँ पर एक और क्वेश्चन पूछा जाता है मेवाड़ी नस्ल से। तो याद रखिए मेवाड़ी नस्ल की एक मुख्य विशेषता है कि ये जो मेवाड़ी नस्ल है ये जो मेवाड़ी नस्ल का जो ऊँट है, इसका जो होठ होते हैं, अब होठ तो मैं कैसे बनाऊँ, ठीक है, चलिएगा कैसे भी मान लीजिए आप, तो ये जो नीचे का लो होठ होता है, याद रखिएगा, तो ये क्या होता है, माइंड में एक थ्योरी बनाइए कि ऊँट का जो होठ होता है, ओके, वैसे कभी ऐसा होता नहीं है, एक तरीके से आप होठ बना सकते हो, ठीक है। तो ये तो क्या है, ऊपर वाला होठ है, ये नीचे वाला होठ है, ठीक है। तो आपको यहाँ पर ये दिखाई दे रहा है कि नीचे वाला ऊपर बड़ा है या फिर नीचे वाला बड़ा है, ऊपर वाला बड़ा है या फिर नीचे वाला बड़ा है। तो नीचे वाला ऑफिशियल आपको दिख रहा है, तो याद रखना यहाँ से ही हम याद रखेंगे कि नीचे वाला होठ इसका बड़ा होता है, हल्का सा क्या होता है, साइज में थोड़ा सा बड़ा होता है। तो अब क्या होगा, अगर बड़ा है होठ तो ये नीचे लटकेगा, क्या करेगा, अगर मान लीजिए दोनों सटे हुए थे, मतलब दोनों मिले होते तो वो आपस में मिल जाते, या फिर दोनों की साइज अगर सेम होती तो वो आपस में मिल जाते। लेकिन यहाँ पर क्या है, ऊपर वाला तो छोटा है और नीचे वाला बड़ा है, तो नीचे वाला अगर बड़ा है तो वो तो उसको तो सहारा मिल नहीं रहा दूसरे होठ का, तो वो क्या करेगा, नीचे लटकेगा ही, समझ रहे हो। अगर उसको सहारा मिलता तो वो नहीं लटकता, लेकिन अगर उसे सहारा ही नहीं मिल रहा है तो हवा में तो लहराएगा नहीं, वो नीचे ही लटकेगा फिर, ठीक है। तो याद रखिएगा ये मुख्य पहचान किसकी होती है, मेवाड़ी नस्ल की होती है। कुछ माइंड में थ्योरी बनी, याद रखना जब भी आपको बात की जाए मेवाड़ी नस्ल की, मेवाड़ क्षेत्र, मेवाड़ क्षेत्र याद रखिए उदयपुर को बोला जाता है, मेवाड़ क्षेत्र उदयपुर को बोला जाता है। तो उदयपुर में मुख्यतः मेवाड़ी नस्ल पाई जाती है। मेवाड़ी नस्ल की जो प्रमुख पहचान होती है, इसके होंठ, नीचे वाले होंठ क्या होते हैं, हल्के से बड़े होते हैं, आप ऐसे मान सकते हो, ठीक है, होते नहीं है अक्सर में, लेकिन इसके नीचे वाले होंठ क्या होते हैं, थ्योरी के अकॉर्डिंग हमारी लंबे होते हैं, इसलिए वो क्या होते हैं, वो नीचे लटके रहते हैं। मतलब नीचे लटके हुए होंठ किसकी विशेषता है, मुख्यतः मेवाड़ी नस्ल की विशेषता है। तीनों पॉइंट क्लियर हुए। एक और बार दोबारा से रिवीजन कर देता हूं ताकि आपको क्लियर हो जाए। बीकानेरी नस्ल की हमने बात की थी कि इसके जो सिर होता है इसमें क्या होता है, गड्ढा होता है, जिसे हम स्टोप कहते हैं। जैसलमेर में हमने जाना था कि सबसे ज़्यादा जो सीमा जुड़ी हुई है पाकिस्तान के साथ वो जैसलमेर की जुड़ी हुई है। यहाँ पर जो बीएसएफ रहती है वो किन ऊँटों को पालती है, वो जैसलमेरी ऊँट को रखती है या फिर पालती है। तीसरा पॉइंट हमने देखा था कि एक ऐसा भी ऊँट है जिसके होंठ नीचे वाला बड़ा होता है, इसलिए वो क्या होता है, नीचे लटका होता है। ये किसकी विशेषता होती है, ये होती है मेवाड़ी नस्ल की विशेषता होती है, ठीक है। अब यहाँ पर एक और क्वेश्चन यहाँ पर बन जाता है कि ऊँट में अंडोत्सर्ग का समय मद में आने के कितने घंटे बाद होता है, तो इसका जो टाइम होता है ये होता है छत्तीस घंटे बाद, ठीक है। तो ये क्वेश्चन थे नॉर्मल थे। अब यहाँ पर एक या दो क्वेश्चंस और देख लीजिए जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, और ये क्वेश्चन तो आपको एग्रीकल्चर सुपरवाइजर में पूछा जा चुका है कि ऊँट के मद में आने का, या फिर आप ऐसे मान सकते हो जो हीट पीरियड होता है, ठीक है, हीट पीरियड होता है, तो इसको किस नाम से जाना जाता है, तो याद रखिए ऊँट में जो हीट पीरियड होता है, ऊँटनी का जो हीट पीरियड होता है ऊँटनी का, इसे हम कहते हैं रट या मस्त कहते हैं। क्या बोलते हैं, रिट, रट या मस्त कहते हैं। ऊँट के बताइए, हीट साइकिल को या फिर हीट पीरियड को क्या कहा जाता है? रट या मस्त कहा जाता है। और इसका जो ये रट या मस्त का जो सीज़न होता है, जिसे हम कहते हैं रटिंग सीज़न, तो ये कब से कब तक रहता है? याद रखिए, नवंबर से मार्च तक रहता है, नवंबर से मार्च तक रहता है। इसे आप कैसे याद रख सकते हो? इसे आप कैसे याद रख सकते हो कि ऊँट जब याद रखिएगा रटिंग सीजन में आती है तो या फिर हीट पीरियड में आती है तो उसकी आंखें नम हो जाती है। ऊँटनी जब हीट पीरियड में आती है तो उसकी आंखें क्या हो जाती है? नम हो जाती है। मतलब नवंबर से मार्च तक ये रहता है। ओके, ये याद रहेगा। चलिए, आई थिंक आपको यहाँ पर क्लियर हो गया होगा। इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी, वहाँ से आप देख सकते हो। अदरवाइज़ आपको अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और शेयर ज़रूर करना है। लाइक करो ना करो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको वीडियो पसंद आती है नहीं आती है। आप लाइक डिसलाइक कुछ भी कर सकते हो। कमेंट सेक्शन में बता सकते हो आपको कौन कौन से टॉपिक हार्ड लग रहे हैं। हार्ड जो, जो टॉपिक है उसी को यहाँ पर आपको बताना है ताकि उनकी यहाँ पर स्पेशल आपकी क्लास हो जाए और उनके सारे क्वेश्चन यहाँ पर आपके क्लियर हो जाए। ठीक है, तो हार्ड टॉपिक आप बता सकते हो जो भी आपको हार्ड लग रहा है। ओके, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के साथ। आई थिंक आपको क्लास पसंद आई होगी, तो शेयर आपको ज़रूर करना है। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के साथ।